नमस्कार, टारगेट विद आलोक के 8 PM News Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूँ विवेक मिश्रा। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। आरोग्य सेतु ऐप पर निजता के उल्लंघन का आरोप, सरकार ने दिया स्वास्थ्य और सुरक्षा का हवाला। वैश्विक पोषण रिपोर्ट 2020 जारी, लक्ष्य प्राप्ति में भारत के विफलता की आशंका। प्रवासी मजदूरों के लिए प्रवासी मजदूर अधिनियम उन्नीस अहम, संशोधन के जरिए तेरह श्रम कानूनों को एक रूप दिए जाने की तैयारी। तो आइए खबरों की शुरुआत करते हैं। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए भारत सरकार ने 2 अप्रैल को आरोग्य सेतु एप्लीकेशन लॉन्च किया। हाल ही में विशेषज्ञों ने आरोग्य सेतु एप्लीकेशन की प्रभावकारिता और सुरक्षा पर प्रश्न चिन्ह लगाया है। इसके साथ ही साथ कानूनी विशेषज्ञों और सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश बी एन श्रीकृष्ण ने भी आरोग्य सेतु एप्लीकेशन की गोपनीयता नीति पर चिंता जाहिर की। इन्होंने कहा कि यह एप्लीकेशन नागरिकों को फ़ायदा पहुँचाने की बजाय उनकी चिंता बढ़ाएगा। आपको बता दें कि जस्टिस बी एन श्रीकृष्ण उस एक्सपर्ट कमेटी का हिस्सा रह चुके हैं जिसने पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल का मसौदा तैयार किया था। ऐसे में श्रीकृष्ण का आरोप काफ़ी मायने रखता है। जहां एक तरफ सरकार इस एप्लीकेशन को लोगों के स्वास्थ्य, सुरक्षा और राष्ट्र के लिए ज़रूरी बता रही है, वहीं विपक्षी दल इसे निजता के अधिकार से जोड़कर देख रहे हैं। विशेषज्ञों की माने तो आरोग्य सेतु एप्लीकेशन के डाटा संबंधी नियम को व्यक्तिगत डाटा संरक्षण कानूनों के साथ जोड़ देना चाहिए। आपको बता दें कि वर्तमान में भारत का व्यक्तिगत डेटा संरक्षण बिल संसद द्वारा अनुमोदित किए जाने की प्रक्रिया में है। इन आरोपों के संदर्भ में भारत के आईटी सचिव अजय प्रकाश साहनी ने आदेश जारी करते हुए कहा कि कोविड 19 महामारी को बेहतर तरीके से संबोधित करने के लिए स्वास्थ्य प्रतिक्रियाओं और नीतियों का निर्माण किया जाना आवश्यक है और इसके लिए नीति निर्माताओं को आम जनता के व्यक्तिगत डाटा की आवश्यकता होगी। यहाँ स्पष्ट करना आवश्यक है कि एक व्यक्ति से अभिप्राय उन लोगों से है जो या तो संक्रमित हैं या उनके संक्रमित होने का उच्च जोखिम है या संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए हैं। आरोग्य सेतु एप्लीकेशन के जरिए एकत्र किए जाने वाले डाटा को समग्र रूप में प्रतिक्रिया डाटा कहा जाता है। इसमें इन डाटा को जनसांख्यिकी संबंधी, संपर्क संबंधी, स्वयं मूल्यांकन संबंधी और स्थान संबंधी डेटा के रूप में चार श्रेणियों में बांटा गया है।
इस एप्लीकेशन में उपयोग किए जाने वाले प्रतिक्रिया डेटा को ऐप डेवलपर राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर या एनआईसी द्वारा उन सभी मंत्रालयों, विभागों और संस्थाओं के साथ साझा किया जाएगा जिनके लिए नीति निर्माण के दौरान इस प्रकार के डेटा एक आवश्यक घटक के रूप में शामिल होते हैं। जारी निर्देश के अनुसार इसे तीसरे पक्ष के साथ भी साझा किया जा सकता है, लेकिन ऐसा तब किया जाएगा जब यह कोविड 19 के संदर्भ में प्रत्यक्ष रूप से अनिवार्य है। इसके अलावा अनुसंधान के लिए भी भारत में पंजीकृत अनुसंधान संस्थाओं के साथ डेटा को साझा किया जा सकता है। सरकार के निर्देशानुसार विभिन्न मंत्रालयों और संस्थाओं के साथ साझा किया जाने वाला प्रतिक्रिया डाटा अनिवार्य रूप में डी आइडेंटिफाइड होना है। डी आइडेंटिफिकेशन का मतलब किसी व्यक्ति की व्यक्तिगत पहचान को प्रकट होने से रोकने के लिए प्रयोग की जाने वाली एक प्रक्रिया से है। एनआईसी उन सभी एजेंसियों की सूची बनाएगा जिनके साथ डाटा साझा किया गया है। सरकार द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार कोई भी संस्था 180 से अधिक दिनों के लिए ऐसे किसी डाटा को अपने पास नहीं रख सकती। हाल ही में वैश्विक पोषण रिपोर्ट 2020 यानी ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट 2020 जारी हुआ। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत 2025 तक वैश्विक पोषण लक्ष्य यानी ग्लोबल न्यूट्रिशन टारगेट को प्राप्त करने में विफल रह सकता है। इस रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया है कि भारत वर्तमान में उपलब्ध चार आंकड़ों में से किसी को भी पाने में सक्षम नहीं है। आपको बता दें कि पोषण के चार मानकों में पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों में कुंठित वृद्धि, प्रजनन योग्य आयु वाली महिलाओं में रक्ताल्पता, बच्चों का अधिक भारी होना या मोटापा और अनन्य स्तनपान शामिल है। गौरतलब है कि विश्व स्वास्थ्य सभा ने माताओं, शिशुओं, छोटे बच्चों या किशोरों के लिए पोषण के छह लक्ष्य निर्धारित किए गए थे, जिनको साल 2025 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इस लक्ष्य के अनुसार सरकारों से आशा की गई है कि पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों में कुंठित वृद्धि या बौनापन में 40 प्रतिशत की कमी, प्रजनन योग्य आयु में महिलाओं में रक्ताल्पता के मामले में 50 प्रतिशत की कमी, बच्चों में मोटापा को पूरी तरह रोकना, जन्म के पहले छह माह तक केवल स्तनपान पर रखने की दर को 50 प्रतिशत तक बढ़ाना, बच्चों में दुर्बलता में कमी लाना और इसे पाँच प्रतिशत से कम पर बनाए रखना जैसे लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रयास करेंगी। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत को नाइजीरिया और इंडोनेशिया के साथ रखा गया है, जहां कुंठित वृद्धि के मामले में असमानता देखी गई। इन मामलों से निपटने के लिए सरकारों को जागरूकता कार्यक्रमों के जरिए लोगों में जागरूकता फैलाना चाहिए। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की सक्रियता, आंगनवाड़ी केंद्रों के माध्यम से गर्भवती महिलाओं और बच्चों में पोषक भोजन की वृद्धि करने जैसे और आवश्यक कदम उठाने चाहिए।
कोविड 19 महामारी के मद्देनजर देशव्यापी लॉकडाउन के कारण प्रवासी मजदूरों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ा। ऐसी परिस्थिति में अंतर्राज्य प्रवासी मजदूर अधिनियम उन्नीस यानी inter state migrant workmen act 1979 काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। एक राज्य से दूसरे राज्य जाने वाले प्रवासी मजदूरों को रोज़गार और काम की दशाओं से संबंधित यह अधिनियम अभी तक लागू नहीं किया जा सका। आपको बता दें कि प्रवासी श्रमिक वह व्यक्ति है जो अपने देश के भीतर या बाहर काम करने के लिए पलायन करता है। जिस क्षेत्र में ये श्रमिक काम करते हैं, वहाँ अस्थायी रूप से रहने का इनका कोई इरादा नहीं होता। दरअसल इस अधिनियम में मजदूरों की पंजी बनाने का निर्देश है और इस पंजीकरण के अभाव में कोई भी मुख्य रोजगारदाता किसी प्रवासी मजदूर को नौकरी पर नहीं रख सकता। इतना ही नहीं, जो रोजगारदाता या ठेकेदार एक राज्य से दूसरे राज्य में नौकरी के लिए मजदूर लाता है, उसके पास भी एक लाइसेंस आवश्यक है। प्रवासी मजदूर अधिनियम उन्नीस उन प्रतिष्ठानों पर लागू होता है जो दूसरे राज्यों के पाँच या अधिक प्रवासी मजदूरों को काम पर रखता है। बीते 12 माह में यदि एक दिन भी कोई प्रतिष्ठान पाँच या अधिक प्रवासी मजदूर रखता है तो वह भी अधिनियम के दायरे में आता है। इसके साथ साथ नौकरी पर रखने वाले ठेकेदारों पर भी यह अधिनियम लागू होता है। इस अधिनियम के मद्देनज़र ही प्रवासी मजदूरों को रखने वाले प्रतिष्ठानों की जिम्मेवारी सुनिश्चित होगी। यह अधिनियम कहता है कि काम की समान प्रकृति होने पर प्रवासी मजदूरों को वो हर सुविधा मिलेगी जो उस राज्य के स्थानीय मजदूर को मिलती है। इस अधिनियम में संशोधन करने के लिए संसद में occupational safety health and working conditions code 2019 नाम से विधेयक भी लाया गया है। इस प्रस्तावित संहिता में तेरह श्रम कानूनों को एक कानून का रूप दिए जाने की तैयारी है। और अब अंत में आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर नज़र डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। चीन ने अंतरिक्ष आधारित इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स संचार प्रौद्योगिकी की जाँच के लिए दो उपग्रहों सिंगयुन 201 और सिंगयुन 202 को 12 मई को लॉन्च किया। इनका प्रक्षेपण पश्चिमोत्तर चीन के जिनक्यूआन उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से Q A Zhou one A rocket से लॉन्च किया गया। भारतीय महिला पैरा एथलीट दीपा मलिक ने सक्रिय खेलों से संन्यास लेने का फैसला किया। मलिक ने यह फैसला भारतीय पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष बनने से पूर्व किया था। दरअसल, नेशनल स्पोर्ट्स कोड में यह व्यवस्था है कि कोई भी सक्रिय एथलीट किसी भी फेडरेशन में आधिकारिक तौर पर पदासीन नहीं हो सकता। आपको बता दें कि दिल्ली हाई कोर्ट के निर्देश पर दीपा मलिक को पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष चुना गया था।
दीपा मलिक को 2012 में अर्जुन अवार्ड, 2017 में पद्मश्री और 2019 में देश के सर्वोच्च खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न से भी सम्मानित किया गया। इतना ही नहीं, पैरालंपिक खेलों में पदक जीतने वाली वह पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। दीपा ने रियो पैरालंपिक खेल 2016 में गोला फेंक शॉट पुट की एफ़ फिफ्टी थ्री प्रतिस्पर्धा में रजत पदक जीता था। ग्राहकों की पसंद के आधार पर बेंगलुरु के कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को भारत और मध्य एशिया का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा चुना गया। बेंगलुरु हवाई अड्डे का परिचालन बेंगलोर एयरपोर्ट लिमिटेड करता है। हाल ही में कश्मीर के कुपवाड़ा में एलओसी के पास आतंकी हमले में पाँच भारतीय जवान शहीद हो गए। घटना की जिम्मेवारी रेसिस्टेंस फ्रंट नामक संगठन ने ली। विशेषज्ञों का माने तो यह एक नया संगठन है जो लश्कर तैयबा और अन्य आतंकी संगठनों से जुड़ा है। कोविड 19 के मद्देनज़र अन्य देशों में फंसे भारतीयों को लाने के लिए 7 मई से वंदे भारत अभियान के पहले फ़ेज़ की शुरुआत की गई। इसी सिलसिले में इस अभियान के दूसरे फ़ेज़ की शुरुआत 16 मई से किया जाएगा, जो कि 22 मई तक चलेगा। फ़िलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।